हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Sunita ki Cooking recipe में। आज हम बनाएंगे chana daal parantha। इसको बनाने के लिए मैंने दाल को पाँच से छः सीटी लगा के उबाल के रख लिया है और अब मैंने इसको एक छन्नी में रख लिया है। जो भी इसमें एक्स्ट्रा पानी हो वो नीचे निकल जाए, नहीं तो ये मसाला गीला हो जाएगा। अब मैं इसको सिलबट्टे में पीस के तैयार कर लेती हूँ। अब मैंने इसे पीस लिया है। अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। मैंने प्याज, अजवाइन और जखिया डाल के इसमें तड़का लगा दिया है और इसके बाद इसमें और मसाले डालेंगे। हरी मिर्च काट ली है मैंने, पाँच से छः ये डाल देंगे। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, मिर्ची डाल देंगे, हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल देंगे। अब इसको अच्छे से हाथ से मिला देंगे। ये टाइट है तो चम्मच से नहीं मिलेगा, हाथ से अच्छे से मिल जाएगा। अब मैंने इसे तैयार कर लिया है। अब हम पराठे बनाने के लिए आटे की लोई ले लेंगे और उसको थोड़ा सा बेल देंगे। उसके बाद इसमें एक से डेढ़ चम्मच मसाला लेके और हाथ में सूखा आटा लगा के इसको दबाते हुए अंगूठे की सहायता से अंदर डालेंगे और इसको बंद कर देंगे। अब ये बंद हो चुका है। अब इसमें आटा लगा के इसको हाथ से थोड़ा बड़ा करेंगे और उसके बाद इसे बेलन से बेल देंगे। आप ज़रूर बनाइए, बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही हेल्दी होते हैं। और मुझे बताना कि आपके पराठे कैसे बने। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब मैंने तवा रख लिया था और तवा गर्म हो चुका था। इसमें मैं रिफाइंड ऑयल लगा रही हूँ। आप घी भी लगा सकते हैं, जो आपके पास हो वो लगाइए। दोनों तरफ लगा देंगे, उसको अच्छे से पकने देंगे। अब हमारा पराठा अच्छे से पक गया है, इसे निकाल देंगे और ऐसे ही हम सारे बना के तैयार कर लेते हैं। अब हमारे पराठे बनके एकदम तैयार है। आप इसे घी के साथ खाइए, चाहे चाय के साथ खाइए, ये बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं और ज़रूर बनाइए और मुझे बताइए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।